हेलो एवरीवन, मैं simran gumber स्वागत करती हूँ आप सबका level up learning पर। आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। क्यों? क्योंकि ये वीडियो है मेरी बर्थडे स्पेशल वीडियो, यानी कि आपके सिमरन मैम के बर्थडे स्पेशल वीडियो है ये। सबसे पहले तो thank you, thank you so much for the lovely wishes, for the lovely blessings, thank you so much. आप सबके इतने प्यार के लिए, आप सबकी इतनी सारी अच्छी अच्छी ब्लेसिंग्स के लिए सच्चे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। मतलब अभी तो बर्थडे स्टार्ट ही हुआ है, दिन हमारा टेंथ सितंबर स्टार्ट ही हुआ है और आपकी इतनी सारी अच्छी अच्छी विशेस ऑलरेडी हमारे पास आ चुकी है, तो उस सब के लिए थैंक यू सो मच। किसी को अगर पर्सनली हम रिप्लाई ना कर पाए तो उसके लिए माफ़ी, ये वीडियो आप सबको थैंक यू करने के लिए, ठीक है जी। तो बच्चे ना बार बार मुझसे पूछते रहते हैं, मैम आपकी एज क्या है, मैम आपकी एज क्या है, है ना। और मैं हमेशा मजाक मजाक में लाइव सेशन में क्या बोल देती हूँ, अभी तो हम स्वीट सिक्सटीन है, अभी तो हम स्वीट सिक्सटीन है। फिर बच्चे कहते हैं मैम इतना भी झूठ मत बोलो, है ना। तो हमने सोचा चलो कोई बात नहीं, ये है हमारी बर्थडे स्पेशल वीडियो, तो हम अपनी क्या कहते हैं एज भी बता देते हैं। आज टेन सितंबर दो हज़ार तेईस यानी को अब हम हो गए हैं twenty six years old, sweet sixteen नहीं स्वीट ट्वेंटी सिक्स, ठीक है जी। क्योंकि बच्चे बोलते हैं मैम आप ना काफ़ी यंग से लगते हो, आप टीचर लगते नहीं, क्या क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, है ना। क्वालिफिकेशन तो देखो इतनी सारी है कि बताते बताते लंबा <laughs> चला जाएगा, बट मैंने अपनी टीचिंग की जर्नी में क्या क्या चीज़ें समझी, क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्व करी, जो चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो हमें हमारे करियर में बहुत ऊपर ले जा सकती हैं, या हमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो स्पेसिफिकली ऐसा नहीं है कि मैं इस कोर्स की तैयारी करा रही हूँ या उस कोर्स की तैयारी करा रही हूँ। ये वीडियो एक दिल से हम लोगों का, मेरा, मेरे स्टूडेंट्स के साथ जो कनेक्शन है, एक बहुत ही पर्सनल कनेक्शन है कि तुम अपने चीज़ें पूछते रहते हो और मैं उसे आंसर करती रहती हूँ। पढ़ते रहते हैं बच्चे, पास होते रहते हैं, टॉपर्स बनते जाते हैं और वो टीचर्स बनते रहते हैं, है ना। तो ये थी मेरी बर्थडे स्पेशल, तो थोड़ी सी पर्सनल टच के साथ पर्सनल बातें हो जाएंगी, ठीक है, रियल लाइफ के लेसन्स हो जाएंगे जो हो सकता है आगे आपको आने वाले अपने टीचिंग करियर में मदद करे या अपनी लाइफ में मदद करे, ठीक है जी। सबसे पहले थैंक यू सो मच इतनी प्यारी प्यारी ब्लेसिंग्स के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो जैसे अभी पीछे गया था टीचर्स डे फाइव सितंबर को, तो मैंने तुम्हें कहा था ना मेरी तरफ से ये टीचर्स डे का गिफ्ट है, तुम्हें जो डाउट्स पूछने हो उस वीडियो के नीचे पूछ लेना, मैं उसे आंसर करूँगी, है ना। टीचर्स डे पे भी इतना सारा प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच। तो आज तो मेरा बर्थडे है, आज तो मेरी गिफ्ट बनती है, है ना। तो अब सिमरन मैम की गिफ्ट भी सुन लो। मेरे लिए तुम्हारी, मेरे लिए तुम्हारी तरफ से सबसे बड़ी गिफ्ट ये होगी, तुम्हारी सच्चे दिल से दी हुई ब्लेसिंग्स, तुम्हारी सच्चे दिल से दी हुई दुआएं। पता है जब मैं पढ़ा रही होती हूँ और बच्चे पेपर देकर आते हैं, उसके नेक्स्ट डे आकर बोलते हैं ना मैम जैसे ही क्वेश्चन पेपर हाथ में आया ना और हमने क्वेश्चन पढ़े, हमारे दिल से सच में ये दुआ निकल रही थी, Thank you so much, thank you, हमने सिमरन मैम की वो रिविजनरी क्लास अटेंड कर ली है ना। बस ऐसे ही सच्चे दिल से अपनी दुआएं भेज देना, अपने वो दिल के कनेक्शन से हमारे पास पहुंच जाएंगी कि हमारी हेल्थ रहे एकदम बढ़िया, हम रहे हमेशा हंसते मुस्कुराते, हम भी आगे बढ़ते रहे, आपको मदद करते रहे और आप भी आगे बढ़ सको। ठीक है, क्या होता है, बहुत बार होता है, कई बार हम काम में इतना ऑक्यूपाइड हो जाते हैं, सोचते हैं ये भी कर लेंगे, वो भी कर लेंगे, ये भी कर लेंगे, और हम अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं देते और हेल्थ ख़राब हो जाती है। हेल्थ ख़राब हो जाती है तो फिर वो काम रुक जाता है। ठीक है, तो यही कुछ पर्सनल बातें मैं आपको अभी बताने वाली हूँ मेरी पर्सनल जर्नी से रिलेटेड। पहली चीज़ जो मैंने समझी और मैं आपको भी बताना चाहूँगी, काम इम्पॉर्टेंट है, बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि काम करके हम पैसे अर्न करते हैं, वो पैसे से हम हमारी आ, हमारा जो लिविंग होता है हम उसे मेंटेन करते हैं कि हमें कपड़े खरीदने हैं, हमें खाना खाना है, हमें कहीं बाहर जाना है, वो सब पैसों से ही तो आता है ना। लेकिन उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है हमारी हेल्थ। कई बार हम काम के चक्कर में हमारी हेल्थ को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है, वो हेल्थ इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है, ना हम बॉडी का ध्यान रख पाते हैं और ना वो फिर काम कर पाते हैं और ना फिर वो पैसे आ पाते हैं। तो अगर आप भी हमेशा ऐसा सोचते हो, जैसे कि बहुत टाइम से मेरे साथ भी ऐसा हो रहा था, मैं जब जैसे कोई मेरा बड़ा सा कोर्स चल रहा होता था तो मैं सोचती थी एक बार ये वाले कोर्स की ज़्यादा सारी क्लासेस बना लूँ, ये कोर्स कवर करा दूँ, फिर अपनी हेल्थ का ध्यान रखूँगी, मैं वॉक स्टार्ट करूँगी, मैं योगा करूँगी, मैं बहुत सारा पानी पीऊँगी, या मतलब प्रॉपर हेल्थ का ध्यान रखूँगी। लेकिन होता क्या था, इतने सारे काम के चक्कर में हेल्थ का ध्यान देते नहीं थे, फिर बीमार पड़ जाते थे, बीमार पड़ जाते थे, दवाई लेनी पड़ती थी, और फिर क्या होता था, क्या होता था, फिर क्लासेस नहीं जा पाती थी। इसलिए आपको ये नहीं करना कि पहले काम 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 करते रहेंगे और बाद में हेल्थ को देखेंगे, नहीं, काम भी करना है आपको और साथ में हेल्थ को भी बैलेंस करना है। डेली आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हो कि आपकी बॉडी फिट रहे, आप वॉकिंग स्टार्ट करो, ठीक है, आप बहुत सारा पानी पियो, आप योगा करो, योगा आपकी हेल्थ के लिए अच्छी है। तो ये सब चीज़ों को आपको साथ में ध्यान रखना है, काम भी करना है लेकिन हेल्थ भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये थी आज की पहली स्पेशल चीज़ कि ये मत करना कि हेल्थ का बाद में ध्यान दे लेंगे, अभी पैसे कमाते रहे या फिर अभी काम करते रहे। हेल्थ साथ साथ रखनी है क्योंकि हेल्थ बढ़िया रहेगी, तुम फिट रहोगे तो काम भी एकदम बढ़िया होगा। ठीक है, दूसरी चीज़, जब आप अपना कोई करियर चूज़ करते हो तो आपको उस करियर में दिल से आवाज़ आनी चाहिए कि हाँ भाई मेरे को लगता है मैं ना इसी करियर के लिए बनी हूँ और मैं इस करियर में सही हूँ। ठीक है, कहते हैं ना फॉलो your passion. ये नहीं किसी ने कह दिया उस करियर में ना, मतलब उस लाइन में ना बड़े सारे पैसे हैं, बहुत सारी जॉब में पैसे मिलते हैं तो उसमें चले जाओ और तुम्हारा खुद का कोई इंटरेस्ट नहीं है। ठीक है, थोड़े टाइम तक तो वो जो आपको ज़्यादा पैसे मिल रहे होंगे या ज़्यादा आपकी सैलरी आ रही होगी, आपको मोटिवेशन मिलेगी, लेकिन थोड़े टाइम बाद आपको क्या होगा, यार इसमें तो मेरा इंटरेस्ट ही नहीं है, मेरे को अभी पूरी लाइफ काम करना है, मुझे तो इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा, या मैं वो उस खुशी से काम नहीं कर पा रही, है ना।
तो पैसे भी जो होते हैं वो थोड़े टाइम तक मोटिवेशन देते हैं, उसके बाद आपका जो सेल्फ इंटरेस्ट होता है ना वो आपको मोटिवेट करता है काम करने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको अपना करियर ऐसा चूज़ करना है जिसके अंदर ऑब्वियसली बात है आप अर्न करो तभी आप अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मेंटेन कर पाओगे, लेकिन आपका खुद का भी इंटरेस्ट होना चाहिए कि खुद दिल से आवाज़ आए आज मुझे ये काम करना है, आज मुझे वो काम करना है, ठीक है। तो फॉलो योर पैशन। अगर आपको करियर स्विच करना पड़ रहा है, हो सकता है ट्वेल्थ के बाद आपने किसी और फील्ड में एडमिशन लिया था लेकिन आपको लगा कि नहीं ये मेरी फील्ड नहीं है, तो आप स्विच कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और ऐसा बहुत लोग करते हैं, मतलब बहुत रेयर ही लोग ऐसे होते हैं जो एक ही पाथ पे चलते हैं और उनको सारी सक्सेस मिल जाती है। हमने भी बहुत से करियर चेंज करे हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। At the end what matters is आपके दिल में संतुष्टि होनी चाहिए कि ये जो काम मैं कर रही हूँ मैं सही कर रही हूँ, मैं इसी के लिए बनी थी, ठीक है जी। दो बातें हो गई। तीसरी बात, आप जब भी कोई काम स्टार्ट करते हो, चाहे अपना बिजनेस स्टार्ट करते हो या कोई जॉब स्टार्ट करते हो, आपको कम रिटर्न्स मिलते हैं। कम रिटर्न्स मिलते हैं, एज अ फ्रेशर जॉब करोगे तो कम सैलरी मिलेगी, कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो आपको लोग नहीं जानते, आपके कम प्रॉफिट्स होंगे, ठीक है, कई बार प्रॉफिट्स नहीं भी होंगे। तो अगर आपको लगता है कि आप काम अच्छा कर रहे हो, आप काम सही कर रहे हो, तो आपको उसी चीज़ में टिके रहना है, आपको कंसिस्टेंट रहना है। बार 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 जब आप वो काम करते रहोगे तो आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव होगी, आपको लोग ज़्यादा जानने लगेंगे, आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा, तो वो सब चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म में हायर रिटर्न्स देने के लिए मदद करेंगे। तो आपको कंसिस्टेंट रहना है। एक बार लगता है कि हाँ मैं ये काम सही कर रही हूँ, चाहे स्टार्टिंग में कम रिटर्न्स मिल रहे हैं, वहीं पर टिके रहो, बी कंसिस्टेंट। चौथा, पेशेंस। पेशेंस आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये मैं आपको नहीं बता रही है तो मैं खुद को भी बताती हूँ, खुद को भी हर बार डांटती हूँ, सिमरन धैर्य रखना बहुत ज़रूरी है, हैव पेशेंस, ठीक है। हैव पेशेंस इज बेसिकली कि क्या होता है, कई बार हम कहते हैं मैं कोई टॉपिक ढूंढने लगी, मुझे उस पर टॉपिक में मतलब अच्छा डाटा नहीं मिल पा रहा, मैं कहती नहीं यार मुझसे नहीं हो रहा, छोड़ो मैं नहीं ये क्लास ले रही, होता है ना। नहीं, आपको नहीं करना, आपको रिसर्च करते रहना है, करते रहना है। दो घंटे लग जाएंगे, तीन घंटे लग जाएंगे, एक क्लास को बनाने में चार घंटे लग जाएंगे, लेकिन चार घंटे बाद आपकी जो क्लास बनेगी ना, वो क्लास ऐसी होगी कि सारे स्टूडेंट्स याद रखेंगे, ठीक है। तो आपको क्या रखनी है, पेशेंस रखनी है, धैर्य रखना है। पांचवी, एक ना हमें लगता है कि जो मेरे फ्रेंड्स हैं या जो मेरे जान पहचान के लोग हैं बस वही मुझे मदद कर सकते हैं। नहीं, जब आप अपने करियर में जाने लगते हो ना तो आप बहुत से ऐसे स्ट्रेंजर्स से मिलते हो कई बार जो जाने अनजाने में आपके लिए इतने ज़्यादा मदद करते हैं। समटाइम्स क्या होता है कि मैं अपनी वीडियो डालती हूँ और तुम लोग अपने ग्रुप्स में शेयर कर देते हो, देखो मैम देखो ये टीचर कितना अच्छा पढ़ा रही है, ये टीचर पढ़ाती है ना इतना बढ़िया पढ़ाती है कि सब सारा पेपर इन्हीं में से आता है, सारा रिविजनरी में कवर करा देती है। तो मैं आपको पर्सनली थोड़ी जानती थी, लेकिन आप लोगों ने वो स्ट्रेंजर्स होने के नाते वो फ़र्ज़ निभाया ना कि नहीं यार ये लड़की, ये टीचर अच्छा पढ़ा रही है तो हमें अपने ग्रुप्स में वीडियो शेयर करनी चाहिए।
ठीक है, तो कई बार हम भी एज अ स्ट्रेंजर दूसरों की मदद कर देते हैं और कई बार स्ट्रेंजर्स हमारी मदद कर देते हैं। तो हमें भी जितना ज़्यादा हो सके मदद करनी चाहिए। हो सकता है हमारी एक छोटी सी मदद सामने वाले पर्सन को कहाँ से कहाँ ले जाए, है ना, और ऐसे ही किसी स्ट्रेंजर की मदद आपको कहाँ से कहाँ ले जाए। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके फ्रेंड्स या आपकी फैमिली या आपके जो बहुत ज़्यादा नोन है वही आपकी मदद कर सकते हैं। ये संसार, ये दुनिया बहुत बड़ी है, कोई भी आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। तो बी काइंड, सबके साथ अच्छे से रहो, सबकी मदद करो सच्चे दिल से। सारे पढ़ा रहे हो, कमा रहे हो, किसी की मदद कर रहे हो, सच्चे दिल से करो, क्योंकि सच्चे दिल का जो कनेक्शन होता है ना वो भगवान के साथ होता है। जब हम सच्चे दिल से काम करते हैं ना, कई बार हम सोचते हैं कोई बात नहीं, इस चीज़ में ज़्यादा हमें प्रॉफिट नहीं बचेंगे, या हो सकता है हमें इसमें सैलरी कम मिल रही है, लेकिन मेरे दिल के अंदर से आवाज़ आ रही है, मेरे दिल से सेटिस्फेक्शन मिल रही है ये काम करने की, तो मैं वो करूँगी। होता है, ठीक है। जब आप बहुत सच्चे दिल से काम करते हो ना तो उसका रिजल्ट मिलता है। ये मैंने अपने भी उसमें देखा है। आप मेरी रिविजनरी वीडियोस देखोगे, मैं जब रिविजनरी वीडियो लेना स्टार्ट करती हूँ ना तो मैं बोलती हूँ मैं अपने सच्चे दिल से पढ़ा रही हूँ, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पेड वाले लेने हैं नहीं लेने आपकी मर्जी, आपको कोर्स लेना है नहीं लेना है आपकी मर्जी, लेकिन मैं रिविजनरी वीडियो में मुझे जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें याद आएंगी मैं पढ़ाऊंगी, क्योंकि अब मैं एज अ टीचर पढ़ा रही हूँ। And I feel so lucky and blessed by the grace of God. हम जो रिविजनरी वीडियो में इतनी सारी चीज़ें कवर करते हैं वो एग्जाम्स में आपको देखने को मिलती है, है ना। तो एक होता है आपने मेहनत करी, आपने रिसर्च करा, आपका एक्सपीरियंस है कि आपको पता है इस इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, आप वो पढ़ाते हो, और आप जब सच्चे दिल से काम करते हो ना तो उसका रिजल्ट आपको सच में बहुत अच्छा मिलता है। मुझे सच में बहुत अच्छा लगता है जब तुम इतनी सारी मार्कशीट्स भेजते हो, रिजल्ट आने के बाद सारे के सारे टॉपर्स हमारे जाते हैं, तो वो खुशी सच में बयान नहीं हो सकती, वो सच में वो मेरे लिए गिफ्ट होती है, ठीक है। एट दी एंड ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए क्योंकि ये मेरी बर्थडे स्पेशल वीडियो थी, तो ऐसे happy birthday Simran ma'am, happy birthday Simran ma'am के बहुत से मैसेजेस आ चुके हैं मेरे पास, उसके लिए सच्चे दिल से thank you, thank you so much. खूब तरक्की करो, खूब आगे बढ़ो, तुम सबको खूब सक्सेस मिले, और अपनी ये छोटी सी प्यारी सी टीचर को हमेशा याद रखना। चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा तो तुम देखते रहोगे कि पहले सिमरन मैम कैसे पढ़ा रही थी, अब कैसे पढ़ा रही हैं, ठीक है जी। और अपनी प्यारी प्यारी विशेज़ आप इस वीडियो के नीचे दे सकते हो, क्योंकि at the end of the day जब बर्थडे मेरा हो जाएगा कंप्लीट तो अगले दिन मैं अपनी वीडियो खोल के बैठ जाऊंगी और तुम्हारे मैसेजेस पढ़ूंगी, तुम्हारी ब्लेसिंग्स पढ़ूंगी कि तुमने कैसी कैसे मतलब कैसे अपनी ब्लेसिंग्स दी हैं और आपको मुझसे पढ़कर कैसा लगा, या कोई आपका स्पेशल मैसेज जो आप मुझे देना चाहते हो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं उसे पढ़ लूँगी। हो सकता है अलग अलग जगह पर आप व्हाट्सएप पे भेजते हो या फिर टेलीग्राम पे आप वहाँ पर होते हो या फिर इंस्टाग्राम पे भेजते हो, तो कई बार वो मैसेजेस नहीं देख पाते, लेकिन इस वीडियो के नीचे जितने कमेंट्स होंगे वो सारे के सारे मैं बिल्कुल आराम से शांति से पढ़ने वाली हूँ। तो अपनी दिल की बातें या जो भी आप अपना मैसेज देना चाहते हो इस वीडियो के नीचे दे देना।
Once again thank you thank you so much मेरे बर्थडे पे मुझे इतनी सारी ब्लेसिंग्स और खुशियाँ देने के लिए। ऐसे ही हमारे साथ बने रहना, हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा आपकी मदद करने के लिए। Thank you thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ या फिर आपको पढ़ाते हुए। टीचर है ना, टीचर तो आपको पढ़ाते हुए ही मिलेगा। ठीक है, रील्स तुम्हें तो इंस्टाग्राम पे दिख जाती हैं हमारी, लेकिन यहाँ तो हम पढ़ाते हैं ना, तो हम टीचर की तरह आपको पढ़ाने के लिए हाजिर होते रहेंगे। आप भी स्टूडेंट की तरह पढ़ने के लिए हाजिर होते रहना। Thank you.